आज बहुत खाना खा लिया अब मन कर रहा है कांग फेला के आराम से सो जाओं पढ़ाई लिखाई स्कूल से तो तुझे कोई मतलब है नहीं फैस की तरह है खा और सो जा आपकी बाते सुनकर कभी कभी मन करता है ये दौलत, सोहरत, पैसा साथ त्याग के कहीं दूर चले जाओ पहले कुछ कमा तो ले फिर त्याग ना पढ़ना लिखना तो है नहीं फाल तु बाते कर ले पढ़ाई लिखाई करके क्या होगा बिटा पढ़ाई लिखाई करेगा तो अच्छी नौकरी मिलेगी नौकरी करके क्या करूंगा नौकरी मिलेगी तो पैसा कमाएगा पैसा पै करता है, है, बेटा मेरे पैसों से कब तक आराम करेगा, खुद भी पैसे कमाने पड़ता है, मैं तो घर बैठे पैसे कमा लूँगा, वो कैसे, मम्मी के गहने बेच कर, मम्मी के गहने बेच कर, वा, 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 मेरे पास बहुत तेज दिमाग है, मैं बहुत होश्यार हूँ, फाल तु बाते करता है कितनी जोड से मारा पड़ाई कर वरना पूरे दिन मुर्गा बनाऊंगा मुर्गा पसंद नहीं है आज पनीर बना दो पनीर खाने का मन कर रहा है फाल तु बाते करता है क्या हुआ जी समझा ले इसको वरना ये मेरे हाथ से मर जाएगा आई नेचुरल है प्राकरति नेचुरल है जा टॉइलेट जा हाँ हाँ जाता हूँ कितनी अच्छी नीदा रही थी सोने भी नहीं देते यहीं पर आराम से सो जाता हूँ पर देसी पर देसी जाना नहीं तुझे सब आता है पड़ाई करके क्या करूँगा तुझे सब आता है अच्छा, दो खाने वाली चीज़وں के नाम बता दो खाने वाली चीज मा कसम और बाप कसम अबय कोई फल, सबजी, अनाज, कुस इनका नाम बताता मा कसम, बाप कसम मा कसम, मा कसम कितनी जोर से मारा मिता मेरा नाम रोसन करेगा तू चल बाहर चल, पढ़ाई करेगा मैं जो सवाल पूछूंगा सही सही उत्तर देना वरना उठक बैठक कराऊंगा हाँ हाँ पूछो, लेकिन कोई कठिन सवाल मत पूछना कोई सरल, कमजोर, मरियल, लुल्ले जैसा सवाल पूछना चल भैस पर निबंध सुना निबंध? ये क्या होता है? अबै भैस के बारे में बता एकजाम में आएगा तो क्या लिखेगा? अपना सर, है? भैस बहुत काला और मोटा होता है उसके चार हाथ होते हैं और एक लौकी जैसा मूह होता है और उसके पीछे पंखा होता है उससे वो मख्या भगाता है अबै वो पूछ होती है, पूछ पंखा नहीं, पीछे पंखा होता है भैस के पीछे पंखा होता है पंखा मेरे बाप, इतना मत मार कितना मारता है चल, कान पकड़ कर सो उठक बैठक कर कान पकड़ कर सो उठक बैठक कर मेरे बाप, मुझे माफ कर दे जल्दी कर एक ये दुनिया दो ये महफिल आत तीन मेरे काम की नहीं काम की नहीं सो सो उठक बैठक हो गए कमर में दर्द हो रही है मेरे दात में दर्द हो रहा है मेरे दात में दर्द हो रहा है बहुत तेज दर्द हो रहा है मम्मी मम्मी मेरे दात में दर्द हो रहा है मेरे बेटे के दात में दर्द हो रहा है और तुम उसे उठाक बैठा करा रही हो आंटी नमस्ते बिट्टू तेरा दोस्त आया है इसके दाथ में दर्द हो रहा है कल आना जा जा घर जा अपने मम्मी आने दो मेरा दाथ का दर्द आप थोड़ा ठीक है आप अपना काम करो, जाओ जाओ, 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 हाँ, ठीक है और सुना, मेरे दोस्त, कैसा है? मैं ठीक हूँ यार, तू बता, जा बताओ यार, पापा ने बहुत परिसान करके रखा है तेरे पापा तो बहुत अच्छे है अच्छे? बिलकुल अच्छे नहीं है अभी तेरे दात में दर्द हो रहा था, अब कैसा है? दात में दर्द? मेरे दात में दर्द नहीं है, बिलकुल दर्द नहीं है, मैंने अपने पापा से छूट बोला जब भी पापा पढ़ाय करने को बोलते हैं मैं दाथ दर्द का भाना बना देता हूँ कभी पेट दर्द का भाना बना देता हूँ पीछे मुड़ के देख पीछे पीछे क्यों देखूँ जा नहीं देखता पीछे मुड़ के देख अरे पीछे देख, पीछे देख, क्या पीछे देखूं? मेरा दाथ में दर्द हो रहा है, मेरा दाथ में दर्द हो रहा है, आज तेरे सारे दाथ तोड़ता हूँ, रुक